हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे रोहू fish, जो कि बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएंगे और खाने में इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक किलोग्राम रोहू fish, जिसे हमने अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है और हमने इस तरीके से गोल गोल इसके पीसेस करवा रखी है। तो चलिए अब इसे रखते हैं साइड में, मसाला की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है करीबन सत्रह से अठारह काली मिर्च और ले लिया है सात से आठ सूखी हुई लाल मिर्च, तीखी वाली लाल मिर्च है। दो चम्मच मैंने साबुत जीरा, साथ ही पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियाँ, दो इंच अदरक का टुकड़ा और लिया है एक चम्मच साबुत जीरा। इन सभी को मिक्सर जार में डाल देना है अच्छे से और हमें इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है। चूँकि मसाले अभी सूखे हैं, ड्राई हैं, तो इस वजह से हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से पिस जाए। तो यहाँ पर मैं करीबन दो बड़े चम्मच यहाँ पानी ऐड कर रही हूँ और इसे चलिए फटाफट से हम पीस लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छे से मसाला हमारा पिस चुका है। इसे भी रखते हैं साइड में और देखते हैं इधर fish में हमें ऐड करना है एक चम्मच के करीबन नमक और डालेंगे इस पर आधा नींबू का रस। इस तरीके से नींबू का रस निचोड़ करके बनाने से थोड़ी बहुत जो स्मेल रहती है वो भी चली जाती है और बहुत अच्छा सा fish पे टेस्ट आता है। तो नींबू का रस ज़रूर ऐड करिएगा, आधा नींबू का रस ही बहुत है। उसी के साथ मैंने लगभग एक चम्मच के बराबर हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर किचन किंग मसाला। उसके बाद जो हमने मसाला पीस करके रखा था ना, वो मसाला हमें इसी टाइम पर ऐड करना है। अगर आपके किचन किंग मसाला आपके पास ना हो तो आप यहाँ पर कोई भी गरम मसाला या फिर कोई भी सब्जी मसाला ऐड कर सकते हैं। और बस इन सभी को देखो, हमने जो मसाला पीसा था ना, यहाँ पर हमें पूरा डाल देना है। थोड़ा बहुत जार में बचा हुआ है वो हमें इसमें बाद में ऐड करेंगे। और इसी के साथ हम करीबन एक छोटा कटोरी हमने यहाँ पर कच्चा सरसों का तेल ऐड किया है। और जिसमें हमने मसाला पीसा था ना, जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसे भी इस तरीके से खंगालते हुए डाल देंगे, क्योंकि हमने मसाला जो पीसा है ना उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल एकदम ट्रेडिशनल टेस्ट आता है। एक बार इस तरीके से आप बनाएंगे, जिसे भी खिलाएंगे आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ये receipe. सच में दोस्तों आपको और आपकी फैमिली को ये receipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए हम सारे मसालों को ना fish की इस तरीके से कोटिंग कर लेते हैं, मतलब मसालों के साथ हमें fish को यहाँ पर अच्छे से मैरिनेट कर लेना है। ये जो प्रोसेस होता है मैरिनेशन का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इससे जो आपकी fish है ना वो उसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और ये प्रोसेस हमें ना cooking करने के करीबन एक घंटे पहले कर लेनी है, कम से कम एक घंटे पहले तो ज़रूर करिएगा। और इस तरीके से मसालों को हमें मिक्स करते हुए एक घंटे के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ना है। तो आप देख सकते हैं मसाले भी अभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मतलब fish के ऊपर कोटिंग हो गई है। और ये देखिए हर एक पीसेस को हमने अच्छे से यहाँ पर मसालों के साथ लपेट लिया है।
अभी एक्स्ट्रा मसाला और भी बहुत सारी बची हुई है प्लेट पे, हमें उसका भी आगे यूज़ करना है। तो आप स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, आपको बहुत ही ज़्यादा ये receipe पसंद आने वाला है दोस्तों। तो चलिए मसाले के साथ हमने fish को अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है और इसे देते हैं रेस्ट करीबन एक घंटे के लिए। और एक घंटे के बाद दोस्तों चलते हैं हम cooking के प्रोसेस पे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने गैस पर रख दिया है एक फ्राई पैन और उस पर डालेंगे हम करीबन एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से यहाँ पर पैन पे फैला लेंगे चारों साइड और जैसे ये थोड़ी सी गर्म हो जाए हमें इसमें क्या करना है, fishfry करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक घंटे में fish जो है बहुत अच्छे से मैरिनेट हो गई है। थोड़ा थोड़ा इस पर मसाला लगा लेते हैं और इसे एक एक करके उठाते हुए हमें डायरेक्ट पैन पे इस तरीके से फ्राई करने के लिए डालते जाना है। तो इस तरीके से जितनी भी आ सके पैन पे उतनी fish एक टाइम पे हम ऐड करेंगे और उतनी फ्राई करेंगे। मतलब हमें दो बार में ये पूरी fish हमारी फ्राई हो जाएगी। करीबन तीन से चार मिनट के बाद लो फ्लेम पे हमें इस तरीके से पका करके उसकी साइड यहाँ पर चेंज करनी है। ये देखिए एक साइड से बहुत अच्छे से यहाँ पर हमारी जो fish है वो फ्राई हो चुकी है। कलर भी कितना ज़्यादा अच्छा सुनहरा कलर सा आ गया है। दूसरे साइड भी हमें ऐसे ही इसे फ्राई कर लेना है करीबन तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे। अलटते पलटते दोनों साइड से fish को हम फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से fishfry करके बनाएंगे ना receipe तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। दोस्तों इस तरीके से शैलो फ्राई ही करिएगा जब भी आप इस receipe को बनाएंगे। डीप फ्राई नहीं करिएगा, कढ़ाई में इसे नहीं तल कर निकालना है, वरना इसके जो मसाले हैं पूरी कढ़ाई में फैल जाएंगे। तो इस तरीके से जो हम मसाले वाली fish बनाते हैं ना तो इसे हमें शैलो फ्राई ही करना होता है, मतलब तवे पे ही फ्राई करना होता है। इससे इसके मसाले जो है कढ़ाई पे या फिर तेल पर नहीं फैलते हैं और मछली भी जो हमारी fish जो है ना वो बहुत अच्छे से पकती है। जैसे ही वो दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए हमें उसे इस तरीके से प्लेट पे तेल को निथारते हुए यहाँ निकाल लेना है। और जो बाकी बचे हुए fish है ना उसे भी मैं आपको दिखा देती हूँ। चलिए तो ये देखिए जो बाकी बचे fish है इसमें चार पीस अभी बाकी है और आपकी मसाला देख सकते हैं। ये देखिए बहुत सारे अभी मसाला बाकी है, है ना। इसका हमें आगे यूज़ करना है तो मैं आपको आगे दिखाऊंगी इसमें इस मसाले को कैसे यूज़ करना है। तो चलिए ये देखिए बाकी जो बचे fish है ना उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो इसी पैन पे हम सभी fish को ऐड कर दिए हैं और इसे भी हमें अलटते पलटते अच्छे से यहाँ पर फ्राई कर लेना है। देख सकते हैं ये fish भी हमारी बहुत अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो चुकी है, है ना। ये देखिए कलर भी बहुत अच्छे से आ गई है। अब इसी तरीके से हमने उसे भी फ्राई कर लिया है और इसे भी हमें क्या करना है, जैसे ही ये fish दोनों साइड से अच्छे से, अ, फ्राई हो जाए हमें उसी प्लेट पे इसे निकाल लेना है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारी fishfry हो चुकी है। उसी फ्राई, अ, जो प्लेट थी ना हमें उसी पे निकाल लेते हैं। चलिए इस तरीके से तो सावधानी से निकालेंगे क्योंकि जो fish है ना वो बहुत अच्छे से पक चुकी है। पकने की वजह से ना वो थोड़ी सी ना सॉफ्ट हो गई है, है ना। तो सावधानी से निकालेंगे ताकि वो जो है बिल्कुल भी ना टूटे फूटे।
उसके बाद दोस्तों मैंने गैस पर रख दिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हमें इस पर डालना है बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज को मैंने ना दो मीडियम साइज़ के प्याज को चॉपर में अच्छे से चॉप कर लिया है, एकदम बारीक बारीक। उसे ऐड करने के बाद हमें अच्छे से इसे मिक्स करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसे पका लेना है, अच्छे से इसे भून लेना है और इस तरीके से भूनना है जैसे कि अभी देख सकते हैं कलर इसकी कितनी ज़्यादा अच्छी आई है। बहुत अच्छे से प्याज हमारा यहाँ पर भून करके पक चुका है। उसके बाद दोस्तों हमें इस पर ऐड करना है टमाटर। तो एक यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ का देसी टमाटर ऐड किया है क्योंकि जो fish होती है ना उसमें थोड़ी खटाई होनी चाहिए। तो इससे क्या होता है ना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, साथ ही साथ जो उसमें थोड़ी बहुत जिसे बोलते हैं ना बिसल वाली स्मेल रहती है ना, वो बिल्कुल भी चली जाती है। तो खटाई ज़रूर से ऐड करिएगा, चाहे आप इमली, टमाटर, नींबू कुछ भी ऐड करें, पर ज़रूर ऐड करें। नमक हमने ऐड किया है ताकि जो टमाटर है वो बहुत अच्छे से पक जाए, एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो हमें इसे टमाटर को अच्छे से पकाना है, अच्छे से गला लेना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसे लो फ्लेम पे अच्छे से इसकी भुनाई करनी है। तो मैंने ढक दिया था बीच में और उसे अच्छे से भून करके पका लिया है। देख सकते हैं टमाटर के जो चंक्स थे वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, बहुत अच्छे से पक गए हैं। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है जो प्लेट में हमने मसाला बचा करके रखा था ना, जो fish हमने इसमें मैरिनेट किया था, वही मसाला इस टाइम पे ऐड करना है। तो सारा हमने डाल दिया, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, उसे भी इस तरीके से डाल देंगे, वेस्ट नहीं करेंगे और बस इसे अच्छे से भुनाई करेंगे। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें मसालों को पहले तो मिक्स कर लेना है, उसके बाद इसे अच्छे से भून लेना है ताकि जो अदरक लहसुन जो है ना सारा कुछ हमने ऐड किया था उसका जो कच्चापन होता है वो दूर हो जाए और यहाँ पे जो मसाले हैं बहुत अच्छे से पक जाए। क्योंकि जो मसाले भूनेंगे बहुत अच्छे से जब पकते हैं ना तो उसका जो ग्रेवी बनता है ना उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मसालों का भुनना बहुत ज़रूरी है। मसालों को इस तरीके से हमने देख सकते हैं सात से आठ मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे से भून लिया है। ऑयल यहाँ पर सेपरेट हो चुकी है और ये देखिए टेक्सचर कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छी ना खुशबू आ रही है। क्योंकि जो हमने इस तरीके से मसाला fish के लिए तैयार करते हैं, पीस करके बनाते हैं ना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। देख सकते हैं मसाला को भुनने के बाद हम उस पर डालेंगे करीबन एक गिलास पानी। तो यहाँ पर मैंने मीडियम ग्लास में एक गिलास भर करके पानी ऐड किया है। ग्रेवी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा रखनी हो तो आप यहाँ पर पानी ज़्यादा ऐड करिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद ग्रेवी भी बहुत अच्छा सा उबाल लगा लेंगे। जैसे ही उबाल आ जाए बस fish को एक एक करके हमें ऐड करना है। इकट्ठे प्लेट समेत नहीं डालेंगे क्योंकि fish पक चुकी है ऑलरेडी तो सॉफ्ट हो गई है। क्योंकि हमने इसे सैलो फ्राई किया है ना, इस वजह से सॉफ्ट है। अगर डीप फ्राई करते तो वो हार्ड होती है, बट मसाला उसकी जो है ना जल जाती, उसे जली हुई टेस्ट ना किसी भी receipe में अच्छी नहीं लगती है। तो आप इसी तरीके से मेरी तरह इसे शैलो फ्राई करके ही बनाइएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट जो है बरकरार रहता है।
जो प्लेट था ना उस पर थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया, उसे भी यहाँ पर ऐड कर दिया और बस इसे हमें लीड लगाकर पकाना है करीबन सात से आठ मिनट तक लो फ्लेम पे, ताकि जो ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो fish के हर एक पीसेस में बहुत अच्छे से समा जाए और बहुत अच्छा सा टेस्ट आए। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर जो fish की receipe है वो पक चुकी है, बन चुकी है और बहुत अच्छी ना खुशबू भी आ रही है। बस ऊपर से हम डालेंगे यहाँ पर हरा धनिया और यहाँ पर हम कर देंगे गैस बंद। गैस बंद करने के बाद जैसे वो ठंडी होती है तो इस तरीके से वो दिखने लगती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार लगती है। देखने में इतनी ज़्यादा अच्छा लग रही है तो सोच सकते हैं दोस्तों कितनी ज़्यादा टेस्टी होगी खाने में। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स लीजिए बन करके तैयार है super duper tasty fishcurry, ये बिल्कुल नए तरीके से नए स्वाद में। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, अपना अनुभव हमारे साथ शेयर करिएगा। आपको आज की ये मज़ेदार सी receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें,
साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये receipe कैसी लगी। अपना अनुभव ज़रूर शेयर करिएगा। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इसी तरह की नई नई receipe देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे एक और नए मज़ेदार सी receipe के साथ। तब तक बाय बाय। आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।